जय हिन जय भारत अच्छा सात्वी में सर और हमारा बेटा अभी कच्छा तीन में है सर अगर हमारी आर्थिक स्थिति अच्छी रही तो हम उनको बहुत अच्छे से अच्छे कॉलेज में डालना चाते और उनकी पढ़ाई पुरी करवना चाते हैं और अभी अच्छा पढ़ते हैं कि आज ही नई सर पढ़ते हैं सर वनना मा सक्षी मंदर चलाती हैं वो सेल्फ हेल्फ गूर्प में काम कर रही हैं वो बैंग सक्षी बन गई हैं सब कुछ देखते हुए करते हैं सहर, अपने बच्चों का भी ध्यान रखते हैं, अपने परिवार का भी ध्यान रखते हैं, सहर, अपनी मम्मी जी का भी साथ रखते हैं, ध्यान रखते हैं, और साथ साथ अपनी सहर गाव की महिलाओं का भी ध्यान रखते हुए, हमारा जो कर अब देश में गाओं में आप जैसे परिवार की जो माताय बहने हैं इस देश में दो करोड़ दो करोड़ माताओं बहनों को मुझे लगपती बनाना है तो आपकी बात जब सुनेंगे न तो लोगों को विश्वात हो जाएगा यहां लगपती दीदी बन सकते हैं सर यह कहने की बात नहीं है हम लोग बोल नहीं पाते हैं हमारी तरह बहुत सारी दीदिया है सर जो समु के माध्यम से जूड़कर आत्मनीवर बनी है लगपती दीदी बनी है सर यहां बोलने को हर किशी को मौका नहीं मिलता सर यह हमारे बहने हैं जो लगपती दीदी बनी होग आजकल शादी ब्याव होते हैं तो वो खड़े-खड़े खाने का रिवाज शुरू हो गया अब तो लोगों को लगता है कि दूबारा मिलेगा ना इसलिए थाली बर देते हैं और फिर आधा छोड़ देते हैं तो खाना बरबाद हो जाता है किसी के घर में जन्मदीन है तो अभी खाना बरबाद हो जाता है अगर आपके सेल्फ हेल्फ कूल की बहने उनको परोसना कैसे उसके ट्रेनिंग हो जाए उनके अच्छे कपड़े हो जाए फिर वो हाथ में मोजे भोजे पहन करके दस्तक पहन करके परोसने के लिए जाए ऐसे लोगों है तो खाना तो बचेगा ही बचेगा जो लोग आते हैं उनको भी अच्छी सर्वीस मिल जाएगी आपकी बेहनों को कमाई हो जाएगी और जब भोजन समार में जाते हैं तो घर जाते समय वो भी कहेंगे ने ने भी आप भी बच्चों के लिए थोड़ा ले जाएए तो घर में नूट्रेशन का प्राब्लम भी सोल हो जाएगा तो मैं समरता हूँ एक ऐसा काम है कि जो लोग खाना खराब करते हैं फैंक देते हैं अगर परोशने की वेवस्ता नियम से बन जाए तो बहुत कुछ बच सकता है तो ऐसा काम कर सकते हैं आपको बेहने कर सकते हैं सर तो सब को ट्रेंग करोगी आप मैं भी योगी जी को बताता हूँ कि ऐसे लोग जो अपना समारूप करें तो आप जैसे लोगों को बोलाएं और वो परोशना का काम समाले अज़ा आपके गाउं में स्वच्छता का अभियान